नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि भगवान भोलिनात के शिरबाशी आप शबी बहुत यच्छ होंगे अपने घर में स्वस्थ होंगे उद्दम शुकों का लाब ले रहे होंगे दोस्तों आप शवी को बदा दे कि आज शाम के चार बच कर तीस मिनिट के बाद आप शवी के जो उनकाल में जो बड़ी घटना होने वाली है दोस्तों सुनकर घर और परिवार खुशी से जुमने वाले हैं कि दोस्तों आप शवी की जानकारी के लिए बदा दें कि आज शाम से आप शबी के जिवनकाल में चार छित्रों से लाब मिलना प्रारम हो जाएगा जिहां दोस्तों और यह शमय आप शबी के जिवनकाल में खुशियों की कोई ठीकाना नहीं रहेगा जिहां दोस्तों वा कौन से चार जगा है जिन से आपको लाब मिलने वाला है जिए दोस्तों आज शाम से आप शुबी की किश्मत में कौन-कौन शे बड़ी बदलाव आने वाले हैं और इनके लिए आपको कौन लेकर अंध तक इन्हें आप पस जरूर देखेगा दोस्तों अगर आप एक बार इस वीडियो को अंध तक देखे लेंगी तो आपकी जुनकाल में जो शुबलता है जो लाव आपको मिलने वाली है चार छेत्रों शे दोस्तों वो लाव आपको मिलकर ही रहेगा उन्हें कोई रोक नहीं शक्ता जे दोस्तों क्योंकि इस वीडियो में हम आपको शावधनिया ही कुछ जैसा बताएंगे कि कोई भी दुश्मन का चारा नहीं चलने वाले हैं और कभी बीश्वर आप शे नराज भी नए होंगे कुछ जैसे उपाई भी हम बताने वाले ही तो दोस्तों सब्सक्राद सब्सक्राद करें गिए unserer टुर i'm और शेयुक्तर से अबिशन और तक द्वॉल आपको जाएगी पूर्ठाओं करते हैं शर्परतन दोस्तों जो भी भगवान भुल नाद के माता पारवश नेके सच्चिय भाकते हैं। दोस्वों वीडियो को एक प्याराश लाइक करके कमेंट बॉक्ष में शच्चे मन से हर हर महादेव ओम नमस्षिवाई जरू लिखेगा दोस्वों माता पारवती और भगवान भुलनाद का शिर्वाद आप शबी को प्राप्त होगा शादी दोस्वों चैनल पर अगर आप नए हैं चैनल से तूरंत ही जुड़ जाइए दोस्वों भगवान भुलनाद और माता लक्षमी का शिर्वाद यूँ ही आप शिवी को प्राप्त होता रहेगा जिया दोस्वों तो आई दोस्वों बात करते हैं दोस्वों सबसे पले आप शिवी को बता दें कि भगवान भुलनाद और माता लक्षमी का शिर्वाद आप शिवी के जिवनकाल मियाश में पढ़ने वाले हैं जिया दोस्वों शाक्षात माता लक्षमी यानि की माता पारवती का ही रूप कहा जाता है जिन के कारण दोस्तों आई शाम से आपको 4-6 शिलाब मिलना निस्चित है जिए दोस्तों इन्हें कोई रोक नहीं शक्ता जिहां दोस्तों आप शिबी को बता दें कि यश्मे आपके कुंडली में धन लक्षमी योग का निर्मान होने वाला है जिन से दोस्तों बड़ी बड़ी शिफलताएं आपको मिलने वाली है शादी शाद दोस्तों यश्मे आप शिबी के कुंडली में राज योग का भी निर् उनकी रप्तार गोड़े शिवी तेज होने वाली है। जी दोसों लोग आपकी तरक्की देखकर हैरान रह जाएंगे। लोगों में भगदर मत जाएंगी। कि कहां शी आखिर आपको इतनी खुशिया मिल रही है। आपके करियस जुड़ी जो भी बधाई थी। दोसों यह श तक बने रही का। जी दोसो, शाधिशा दोसों हम आप शुबि को बथा दे कि आज के इस जिवनकाल में कोई भी इंशान किशी का नहीं होता। जी है दोसों शबको यह अपनी-पने-पनी दाप के चकर में रहते हैं। अकोई इंशान काम निकल गया है तो वह इंशान आपका शाथ छोड़ देता है दोस्तों यह चीज आपने भी अपने जुनकाल में अनुभव किये हैं जिया दोस्तों और कुछ यह सही बातों का ध्यान यश में आपको रखने होंगे जिया दोस्तों यह आपके लिए बड़ी शावधानी है आज शाम से आपको कुछ ऐसे लोगों शे शतरक और शमल कर रहना होगा जो कि हमेशा आपकी लाब लेने के चकर में रहते हैं जो कि हमेशा आपको फ्योग करने के चकर में रहते हैं और जब उनका काम निकल जाए तो दोस्तों वो आप शिरी हाथ चोड़ा लेते हैं तो दोस्तों आप ध्यान देजी, आप शमज़ाई कि कौन सा अइशा भव्यक्ति है कौन सा इशा इंशान है जो कि आपकी दिनकालब में रह कर आपके लिए सिप लाभी लाभ आपके लिए शिप आपका आपके लिए वो अपने लिए ही सोचते हैं आपके लिए कुछ नहीं सोचते जिया दोस्वों इसे व्यक्ति श्वी आज शाम से आपको श्रावधान रहना होगा जिहां दोसों आप शुपी को बता दें कि आज शाम से जो धनलक्षमी या नाम का योग का निर्मान हो रहा है दोसों आप शुपी को बता दें कि आज शाम से जो धनलक्षमी योग का निर्मान होगा दोस्टों आपके लाब के चित्र में बहुती महत्पुन बड़े और बहुती अच्छे एक भूमिका निमाने वाले हैं कि दोस्टों अब या शमय आप शुवी के राश्वी वालों के लिए शुक का समय लेकर आएगा या धनलक्षमी नाम का योग जिहां दोस्टों शुक शुवी धाया आपके जुनकाल में आपको वे शुवी मिलने वाली है जिनकी आप काम ना करते थे जिनके लिए आप मेहनत करते थे जे दोस्वों आई शाम से गरहों की बहुती बड़े परिवर्तन हो रहे हैं वह दोस्वों बेहदी आपके लिए खाश हैं जे दोस्वों दो धन योग और शाथिशाद राज योग का जो निर्मान हैं शाथि माता लक्षिमी और भगवान भुलिनात कशिय मश्रबाद माता पर्वति का शुमिश्रबाद आप शिवी की जुनकाल में होने शे दोस्वों आपकी जुनकाल में बहुत यच्छे शमे शुरू होने वाले हैं जे दोस्वों अगर आप कोई कारी की शुरुवात कर रहे हैं तो दोस्वों यकीन मानिए उस कारी में आपको बहुत यी बड प्रंतु आप शिवस हम यहीं कहना चाहेंगे कि जब भी आप नहीं कारी की शुरुआत करें, जब भी आप कोई इसी चीज की शुरुआत करें जो आपने पहले नहीं की थी, तो दोस्तों उनसे पहले आपको इश्वर का नाम, भगवान भुलिनात का नाम, माता लक्षमी का लेकर ही उन कारियों के शुरु आते नाम मासटा पारवती के शुरुषि ही, वह कारे शुभ हो जाएंगी, जिन दोसों शातिशा दोसों आपको बता दे कि आज शाम से आपकी जो जिवन की गती है वो तेजी से दोड़ने वाले हैं शुफलता के नएने किर्टेमान आप अस्तापित करने वाले हैं जिन दोस्तों आप जिस चेतर में हाथ बढ़ाएंगे उस चेतर में आपको काम्यावी मिलने वाली है। जिस चेतर में आप नए नए खुशकबरी को पाच चुके हैं। जिस चेतर में आपको कुछ शावधनियां रखनी होगी। जिस चेतर में आपको यही बीकार और दोस्तों आपको यही कार अब नहीं करने हैं। दोस्तों गर आप इन कारियों में पर्तिबन लगाएंगे। बुरे खर्चे को रोग देंगे तो दोस्तों यहीं मानिए। आपके बुरे शमे हो अच्छे चमे हो मता लक्षमी हमेशा आपके शात रहेंगी। जियां दोस्तों शाति साथ दोस्तों आपको बता दे कि अब शचेस आपको कोई भी महत पून फिचला किसी के बहकाव में आकर नहीं लेना है। किसी के जहाशी में आकर आपको इशा कारी ना करें, जो कि दोस्तों आपको कोई शाठी नहीं पहुचेगा, शाधि-शाठ आपको कोई शाठी नहीं रहेगा कि आपके कारीयों की नुक्षान किसी और की वज़शी हुआ है, जे दोस्कों आप शिवी को प creeping को बता दें, कि आप को भी बड़ा फिशला ले रहे हैं। चाहे वो आवयपार से जुड़ा हो, प्रेम शमदनों से जुड़ा हो, नोकुरी से जुड़ा हो। दोस्तों कोई भी फैशला हो आपकी जुमकाल से जुड़ा दोस्तों हमेशा सोच समझ कर ही उनमे निरले लिजेगा जे दोस्तों ये आपके लिए कठिन शमेश शुरू होने वाले हैं एक परकार्शिव कि दोस्तों माता लक्षमी का शुर्बास साथ है तो धनलाब आपको मि भरशा नहीं करना है विश्वास आप कि दोस्तों आप हमेशा स्वी देख रहे हैं कि आपके विश्वास का लोग गलत फायदा उठा लेते हैं आपके अच्छे नेचर का आपके अच्छा वैवार होने का लोग बहुती बुरा फायदा उठा लेते हैं जे दोस्तों पर वो आपके भोलेपन का फायदा उठाते हैं जे दोस्व, इंशे आपके आत्म शम्मान की भी सती पहुंचती है इसलिए दोस्व, हम आप शिवी को बता रहे हैं कि आशे ही ये सारे काम बंद कर दीजीगा जे दोस्व, शादिश्या दोस्व, आप शिवी को बता दें दोस्व, वही पर पेशा दीजीगा दोस्व, किशी के कहने पराकर पेशा आपकी शिवी को बिल्कुल भी नहीं दीजीगा करों कि यह भी स्तिती दर्शा रही है कि उधार दियोए पेशी, आपको वापश मिलने में बहुत ज़्यादा प्रिशम करना होगा तो दोस्व, शावधान रहना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है श्रादिशा दोस्व, हम आप शिवी को एक बात बताना चाहेंगे कि अब शिवी आपको कौन से छितरों में लाब मिलने वाले हैं दोस्व, शरपर्तम आपको लाब मिलेगा आपके कारी के चितरों लेकर जिया दोस्व, जब आप कारी के चितर में कारी कर रहे हैं तो दोस्व, आप शिवी को बता दें कि आपके लाब के मोकेशे बढ़ने वाले हैं कि आप यकीन नहीं करेंगे जियां दोस्तों आप शुपी को बता दें कि आपके लाव में अब दुगनी तेजी आने वाली है अब आपके कारिभार में बहुती बड़ी प्रगति आपको मिलने वाला है जियां दोस्तों शातिशा दोस्तों हम आप शुपी को बता दें कि कारिभार का जो जो भी कार्य करें, मन लगार करें, लाब मिलना है, यह मिलना है, आप दोस्तों आपको ये भी बता दें, आपके जीमन की सभी फिरकार किया विनास कारी सकतियों का खात्मा स्वेम मालक्ष्मी करने, शादे शादो, बश्रते दोस्तों आप शिबी को बता दें, कि आप अपने कार्यों की जो मेहनत हैं, उन्हें हमेश्वा बढ़ाते रहीगा, दोस्तों मेहनत में कभी भी कमजोरी मत किजीगा, दोस्तों इनसे आपके कारिभार की जो डोर है, वो टूट भी शक्ती है, एक परकार से कहें, दोस्तों आप लाप शिबी वनचित रह शकते हैं, लेकिन अगर आप मेहनत रखेंगे, लगन रखेंगे, तो दोस्तों आपकी कारिभार की जो तेजी है, वो बढ़ते ही रहेग शांति आपको बदा दे कि आपके शारी विनाशकारी शक्तियों का विनाश श्वेंग शाति शाद हम आपको यह बात भी बताएंगे शाति शाद दोस्तों आप शिवी को बता दें कि यश्मी माता लक्ष्मी बगवान भोलेनात आपके इशाथ है तो दोस्तों आपके जुनकाल में आने वाली शारी विप्रित गरहों का अभी विनाश माता लक्षमी और भगवान भोलिनात करने वाले हैं कोई भी बुरा परवाव आपके उपर नहीं छोड़ सकता है तो दोस्तों इनका भई आप अपने जुनकाल से अभी भी निकाल देजिए कि कभी भी आपके जुनकाल में कोई शंकट किशी व्यक्ति के आनेश होगा बशरते आपको शावधनिया बशरकनी है और हमेशा जितना होश के गरीब जरुत मंद लोगों के आपको मदद करना है अगर आपके पास भगवान भोलिनात और मातल लक्षमी के शिरबाद से कुछ धना आ रहे है तो दोस्तों आप जरुत मंदों को भी जरुरी दान किजिएगा दोस्तों इनसे आपकी प्रगति हमेशा तेजी से बढ़ती रहेगी शाथी साथ दोस्तों आप शिरब को बता दे कि आप अपने जुनकाल में आज शाम से बहुती बड़ा उंचायों को छोने वाले है नए ने शपलताए नए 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 काम्याबी अब आपके कदमों में आने वाली है जिया दोस्तों मातल लक्षमी और भगवान भुरिनात आप शिरब के उपर बहुती ज़्यादा महदबान है बहुती ज़्यादा खुश है प्रशन है जो लोग नोक्री की तलाश कर रहे थी दोस्तों यश में आपको नोक्री मिलने वाली है जे दोस्तों शबशी बड़ा लाब आपको इशी शेतर में होगा कारिभार की शेतर में जो लोग नोकरी के शेतर में हैं उन्हें नोकरी में पद्वन्ति मिल सकती है जो लोग नोकरी की तलाश में उन्हें नोकरी मिल सकता है शादिशाद दोस्तों आपको बता दें कि जो लो पार दुगनी गतिशे बढ़ने वाली है आपको तरकी दुगनी गतिशे अब मिलने वाली है क्योंकि दोस्तों भगवान भुर्यात और माता लक्ष्मी एक शाथ आपके उपर परिशन हुए है शाथ धल्लाप काज भी हुए है और अपर नहीं आपकों साथ यहा है अवाली है अवाली है कार रहा है शादि शाद दोस्तों आप शुब को बता दें कि दूसरा जो लाब है वह मिलने वाले हैं प्रेम शम्मंद को लेकर जे दोस्तों जो लोग अब विवायत हैं उनके लिए विवा के नई रिष्ट्यास रखते हैं जिनके जुनकाल में पिछले कईशी में से नौक जोक चल रहे खबर आपको मिलने वाली है आपकी रिष्टे फिर्षी तरुताजा होने वाले हैं बस आपको करना क्या है कि आपको अपनी गलती को शुकार करके अपने शाति के शात रहना है उनके भी भावनों को शमजना है और आपको भी उनके शात अपने भावनों को शेर करना है दोस का रातना मातारानी के राधारानी की आपको आर्थी करनी है दोस्तों आपके प्रेम शमन में आने वाले श्रम में कोई भी बाधाएं नहीं आने वाली है जिए दोस्तों शादिशाद दोस्तों आपको बिदा दें कि जो लोग शंतान प्राप्ति के लिए पिछले कैश में से दिन दे शाथे शाथ दोस्तों आप शिवी को बता दें कि माता लक्षमी और भगवान भोलनात के शिर्बाश ही अब आपके शंतान्प शाथे शाथ दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि शंतान प्राप्ति के अच्छुग जातकों के लिए यश में शंतान प्राप्ति का शुक मिलने वाला है परिवार में शंतान आने वाले हैं शंतान की बड़ी खुशकबरी आप शिवी को प्राप्त होने वाली है दोस्तों शाथे शाथ हम आप शिवी को बता दें कि आपकी कमजोरी को कि शातिर शाद दोस्तों हम आप शिबी को बता दे कि क्रोध पर आपको अब नियंद तरण रखना होगा जिए दोस्तों आप हमेशा कोई भी कार्य करें अपने वाने पर शेमर्ख कर ही करें यह दोस्तों आप शी बहुत शारी एशी गलती क्रोथ के ही कारण हुआ है चुकि दोस्तों आगे जाकर आप पस्ताते भी हैं इसलिए हमेशा आप क्रोथ पर नेंतन करना शीक हैं वानिश ये कुछ भी आप शब्द बोल देते हैं तो दोस्तों आने वाला शमिय आपका खराब हो जाता है चाहिए वो रिलेक्शन्शिप हो या फिर कोई भी कारबार हो दोस्ती हो